हेलो नवसकार मित्रों आपका स्वागत है हमारे चैनल भरतीन नौलिज में आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे सपने में तलवार देखना कैसा होता है सपने में तलवार चलाना कैसा होता है और सपने में जो है तलवार अपने हाथ में पकड़े हुए देखते हैं तो इस काम के जिवन पर क्या प्रवावर्ड पड़ता है सारी जानकारी विस्ताय से इस चोटे से वीडियो में हम आपको देने वाले हैं लेकिन आपसे अनुरूद है अगर आप हमारे चैनल पर पहली वार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें बैल आइकन को भी हिट कर दें ताकि आईसी ही ग्यान बार तक जानकारी आपके पास जल से जल पहुंचती रहा है अब चलिए बात कर लेते हैं अब चलिए इनी अवस्ताओं के बारे में हम बात कर लेते हैं हमारी जो पहली अवस्ता होती है जिसमें हम अपने हाथ में तलवार को पकड़े हुए देखते हैं बेना मयान की अगर तलवार हम देखते हैं और जो है सपेद तलवार है बिलकुल और चमक रही है उसकी धार वगएरा काफी सार्फ है तेश है अगर ऐसा सपना आता है तो यह सपना हमें मानसमान का प्रतीक माना जाता है यह सपना हमें बताता है कि आने वाले दिनों में हमको मानसमान प्राप्त हो सकता है पॉलिटिकल वगैरा में अगर आप इंटरस्टेट है और पॉलिटेक्स करते हैं तो आने वाले दिनों में आपके बेक्टत्थों में ब्रद्धी हो सकती है बहिए बात कर लेते हैं अगर आप इस तरही है और यह सपना आप देखनी है इसके अलावा यह सपना आपको दर्शाता है कि आपको आने वाले दिनों के लिए जो कुद को तयार रखना है कोई भी काम ऐसा ना करें जिससे आपकी जो है सामाजिक इस्तिती है या सामाजिक तस्वीर है वो धूमिलो वेजिती वगारा होने के चांस रहते हैं यह सपना इस इसको आप नर्ष्ट करना चाहते हैं उसको जो है तलवार से अगर आप नर्ष्ट कर देते हैं सपने में यदि ऐसा सपना आता है तो यह बेहद ही मंगलकारी सपना माना जाता है ऐसा माना जाता है कि आने वाले दिनों में आप अपने सत्रूम पर विजय प्राप्त कर सकते हैं इसके अलाबा अगर नोकरी बगएर कंपडिशन बगएर की तैयारी करते हैं तो आने वाले दिनों में उस मोवें आपको सफलता 100% तक मिल सकती हैं बहीं बात कर लेते हैं सपने में जो है मियान के अंदर से तलवार निकलना कैसा होता है यह सपना आपके अग्रियेशन को प्रदर्शित करता है इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में आपका सेल्फ कॉन्पिटेंस काफी हाई होने वाला है आत्मित्वास बढ़ने वाला है बहीं अगर आप सपने में मैयार रखते हैं तो यह सपना बढ़िया नहीं माना जाता है इसका मतलब होता है कि आने आले दिनों में आपका आत में जल लोज होगा